तो अभी तक काफी सारे डैश कैम्स का हमने रिव्यू किया है, लेकिन इस बार जो मेरे पास dash cam है ये बिल्कुल डिफरेंट है। अब डिफरेंट का मतलब ये नहीं कि ये कोई ड्रोन बन जाएगा, डिफरेंट इसलिए है क्योंकि बहुत सारे एडवांस फीचर और एकदम कूल डिजाइन के साथ आता है। तो ये है रेड टाइगर का F4 4K front dash cam, जिसमें आपको टच स्क्रीन के साथ एडवांस वॉइस कंट्रोल फीचर मिलता है। एंड ये वॉइस कंट्रोल ऐसा नहीं है कि आपको इसको वेकअप करना पड़ेगा, सिंपली कमांड दो, डायरेक्ट काम करेगा। और ये रही आपकी स्क्रीन पे वो सारी कमांड जिससे आप इसके सारे फीचर्स यूज कर पाओगे। तो इस वीडियो में मैं इस dash cam को अपनी गाड़ी में इंस्टॉल करूंगा और क्या-क्या इसमें और अदर फीचर्स मिलते हैं। जैसे एक कूल फीचर मुझे और लगा कि 4K पे 25 FPS और 1080p पे अप टू 120 FPS की रिकॉर्डिंग। और जो यहाँ पे सेंसर यूज किया गया है वो सोनी का स्टारविस f1.5 aperture वाला है, जो कि extreme weather condition even low light में भी, यानी कि NightVision के रूप में भी काम करेगा, यानी कि रात के अंधेरे में भी ये कर देगा उजाला। अब चलो इसको लगा डाला तो लाइफ जिंगा लाला। तो कुछ इस टाइप की बॉक्स पैकेजिंग में आता है। यहाँ पे इसके सेलिएंट फीचर जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। बाकी इसमें बिल्ट इन वाईफाई, जीपीएस है और इसका डेडिकेटेड ऐप आता है रेड टाइगर के नाम से। Then यहाँ पे जी सेंसर और लूप रिकॉर्डिंग मिल जा रही है। जी सेंसर क्या काम करता है कि क्रूशियल कंडीशन में, लाइक आपकी गाड़ी से कोई टकरा गया है, आपकी गाड़ी टकरा गई, तो उस टाइम के वीडियो को रिकॉर्ड करके लॉक कर देगा, जिसके बाद अगर आप एक महीने बाद भी उस क्लिप को निकालना चाहो तो वो आपके मेमोरी कार्ड में स्टोर रहेगी। तो फटाफट बॉक्स ओपन करके देख लेते हैं कि क्या क्या स्टफ मिलता है। खुल जाओ। तो दो कंपार्टमेंट है, एक साइड तो है अपनी सारी की सारी एक्सेसरीज, जिसमें सबसे पहले आपको एक पावर एडेप्टर मिलता है विद टाइप सी केबल। बाकी इस वाले यूएसबी टाइप ए पोर्ट से आप अपने फोन भी चार्ज कर सकते हो। Then यहाँ पे वायरिंग को क्लिप करने के लिए काफी सारे हुक्स। Then ये एक वायर टूल, वायर को गैप के अंदर लगाने के लिए। Then extra adhesive tape अगर आप अपने dash cam को दोबारा हटा के लगाते हो। और एक ये माउंट दिया है, इसके ऊपर भी है। एंड इधर है अपना मेन dash cam. वाओ यार काफी भारी है। तो एक बार फिल्म को रिमूव कर लेते हैं। तो इस dash cam की जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और पकड़ने में भारी महसूस हो रहा है। ऑल्दो अगर लुक्स की बात करें तो एकदम प्रीमियम और दिखने में थोड़ा सा क्यूट। फ्रंट पे सोनी स्टारविस सेंसर के साथ f1.5 aperture वाला कैमरा और रियर पे हाई रिजोल्यूशन टच स्क्रीन। बाकी इस बार जो एयर वेंट्स है वो ऊपर और नीचे भर भर के दिए हैं और टच स्क्रीन होने के साथ साथ यहाँ पे आपको तीन मैनुअल की भी दी गई है। Then यहाँ पे पावर ऑन ऑफ की और इनबिल्ट इसमें आपको थर्टी टू जीबी का एसडी कार्ड मिलता है, क्लास टेन वाला है। Then wind screen को कपड़े की हेल्प से साफ कर लेना है या फिर कोई माइक्रोफाइबर या टिश्यू पेपर यूज कर सकते हो। Then इसको इंस्टॉल करना काफी सिंपल है। सिंपली आपने एडहेसिव के ऊपर जो फिल्म है इसको पील करना है, विंड स्क्रीन की सेंटर पे अपने कैमरे को अलाइन करना है और चिपका देना। अब इंस्टॉल करने के बाद दो चीजें मुझे अभी पता चली कि एक तो आप ऐसे खिसका के कैमरे को निकाल सकते हो अगर कभी साफ सफाई करनी है तो अभी लगा देता हूँ इसको। बाकी ये dash cam आर्म पे अलाइन है तो इसका फायदा ये है कि जो एंगल है आप बहुत आराम से एडजस्ट कर सकते हो और ये काफी ज्यादा स्मूथ और स्मूथ होने के साथ साथ फिल्म है, मतलब जहां पे एक बार रोक दोगे ये हिलेगा नहीं। Then इसके साथ जो ये पावर एडेप्टर आता है आपने अपनी गाड़ी के ट्वेल्व वोल्ट वाले प्लग में लगा लेना है। अब इस dash cam में एक फीचर और आता है twenty four into seven parking feature, यानी कि अगर आपकी गाड़ी बंद भी खड़ी है तब भी ये मॉनिटर करता रहता है, लेकिन उसके लिए आपको हार्ड वायर किट लगानी होगी जो कि मैंने अपनी गाड़ी में ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है। लेकिन अगर आपको twenty four into seven parking feature नहीं चाहिए तो सिंपली आप ये ही एडेप्टर यूज कर सकते हो। जब जब आप गाड़ी यूज करोगे आपका dash cam काम करता रहेगा। बाकी वायरिंग को इस टूल की हेल्प से गैप के अंदर आपने लगाना है, जिससे थोड़ी सुंदरता भी बनी रहे, ऐसा थोड़ी गाड़ी में वायर लटका देंगे। एंड मैं डायरेक्ट करने लग गया था। एक चीज ध्यान रखना कि पहले अपने dash cam को इस केबल से कनेक्ट करना है, जो कि उतार के करना है। सिंपली यहाँ पे इसको प्लग इन किया और ये जो 3.5 mm जैसा जैक दिख रहा है, ये 3.5 mm नहीं है, उससे थोड़ा कम है। पावर ऑन हो गया है। इस पे आप रियर कैम अटैच कर सकते हो, ऑल तो बॉक्स के अंदर नहीं आता, लेकिन एडिशनली आप परचेज करके अगर लगाओगे तो चल जाएगा। अब इस ट्रिम टूल की हेल्प से आपने वायरिंग को गैप के अंदर लगाना है और बस फटाफट वायर इस तरीके से आपकी जो है नहीं जाएगी अंदर ऐसे इतनी आसानी से, लेकिन अगर थोड़ी सी हिम्मत करोगे तो चली जाएगी। First of all picture quality देखते ही एकदम मजा आ गया। Then अगर टच स्क्रीन की बात करें तो काफी स्मूथ है और बहुत ज्यादा रेस्पॉन्सिव भी, मतलब जहां भी आप टैप कर रहे हो तुरंत से एक्शन हो जा रहा है। Then अगर आप ऊपर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो एक छोटा सा पैनल खुल जाएगा जिसमें आपका वॉइस ऑन है, अभी वाईफाई ऑफ है एंड वॉल्यूम को यहाँ पे फुल किया हुआ है। तो मैंने कम कर दिया, दोबारा से फुल कर देता हूँ। अब देखो इसमें वॉइस कमांड वाला जो फीचर है ना वो काफी तगड़ा है, मतलब सिंपली आपने कमांड देनी है, कुछ भी इसको नाम लेके नहीं बुलाना, सिंपली काम करेगा। टर्न ऑन वाईफाई, और ये इसलिए है कि अगर आप ऐप यूज कर रहे हो, जो कि मैं कर रहा हूँ, अपने फोन की वाईफाई सेटिंग्स में जाना है तो यहाँ पे जो अपना dash cam है रेड टाइगर F4 ये डिस्प्ले हो गया है। सिंपली आपने जो पासवर्ड स्क्रीन पे दिख रहा था one two three four five six seven eight ये डालना है और ज्वाइन कर लेना है। Then इसके बाद आपने ऐप पे जाना है जहां पे आपका F4 camera display हो गया। सिंपली एक्सेस कैमरा पे टैप करो एंड you can see कि आपको लाइव व्यू मिल रहा है, आपकी गाड़ी की स्पीड क्या है, क्योंकि गाड़ी अभी स्टेडी खड़ी है तो जीरो आ रहा है। Then यहाँ पे आपको एसडी कार्ड शो हो रहा है जिसमें आपकी सारी की सारी जो फुटेज है, मतलब जितनी भी अभी तक रिकॉर्ड हुई है, मैंने थोड़ा बहुत घर पे भी इसको ट्राई करके देखा था तो वो सब कुछ है इसके अंदर। एंड अगर स्नैपशॉट्स की बात करो तो स्नैपशॉट्स में आपको फोटोज मिल जाते हैं। एंड अगेन अगर आप कैमरे को कमांड दोगे टेक the picture तो आपका फोटो स्नैपशॉट भी रियल टाइम में ले लेता है। इसके बाद अगर आप लॉक्ड सेक्शन में जाओगे, यानी कि इंपैक्ट वाली वीडियोस, तो अभी तक हमने कोई इंपैक्ट नहीं किया है, वो यहाँ पे रिकॉर्ड होगी। Take picture, lock the video, turn on wifi, ये सभी कमांड देके आप वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हो और फोटोज कैप्चर कर सकते हो। Then यहाँ पे अगर आप देखो तो दो आइकन दिए हैं, एक वीडियो रिकॉर्ड के लिए और एक स्नैपशॉट के लिए, तो मैनुअली ऐप के अंदर भी लिया जा सकता है। Then यहाँ पे आपको सेटिंग्स मिल जाती हैं। ऐप के अंदर जो सेटिंग्स वाला सेक्शन है वो सेम एज it is आपको dash cam पे भी मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे साउंड रिकॉर्डिंग ऑन ऑफ कर सकते हो, रिजोल्यूशन सेलेक्ट कर सकते हो जिसमें four K twenty five F P S, fourteen forty P यानी कि टू के पे सिक्सटी एफ पी एस और टेन एट्टी पी पे वन ट्वेंटी एफ पी एस। तो हम तो फोर के में ही करेंगे। Then यहाँ पे लूप रिकॉर्डिंग ऑप्शन यानी कि एक एक मिनट की, तीन मिनट की या पांच मिनट की आप क्लिप बना सकते हो। तो एक मिनट वाला बेस्ट है, ढूंढने में भी आसानी रहती है। Then time stamp को ऑन करके रखना क्योंकि ये एविडेंस में काम आएगा। स्पीड यूनिट आप मीटर पर आवर या किलोमीटर पर आवर दोनों में से कुछ भी रख सकते हो। किलोमीटर पर आवर स्टैंडर्ड है तो वही चलेगी। कोलिजन सेंसिंग यानी कि इसके अंदर जो जी सेंसर मिलता है उसकी सेंसिटिविटी कितनी रखनी है, तो मीडियम बेस्ट है। वाईफाई का नेम यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो और उसका पासवर्ड भी। बाकी अगर कभी फैक्ट्री रिसेट करना है तो वो भी हो जाएगा। और जो स्टोरेज है आपकी वो यहाँ पे शो हो रही है। थर्टी टू जीबी वाला कार्ड है जिसमें twenty nine point five GB usable है और उसमें twenty two point जीबी अभी बची हुई है। बाकी यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे लाइक स्विच कैमरा अगर मैं रियर कैमरा यूज़ करता तो यहाँ से स्विच हो जाता। स्क्रीन की ओरिएंटेशन यहाँ से चेंज हो जाएगी फुल स्क्रीन में चला जाएगा ये। एंड you can see कि सारी की सारी डिटेल्स इवन आपकी लेटीट्यूड एल्टीट्यूड डेट टाइम कितनी स्पीड पे है, कौन सा मॉडल है, सब आ रहा है। और ये वाला जो आइकन है, ये फ्लिप मिरर वाला है, यानी कि अगर आपको स्क्रीन को मिरर करना है इस तरीके से तो पूरा का पूरा जो ओरिएंटेशन है पिक्चर का तो वो कंप्लीटली मिरर हो जाएगी। अब कुछ जो फीचर्स एंड सेटिंग्स है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको dash cam पे ही एक्सेस करने को मिलेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो वाईफाई है, उसको बंद कर लेते हैं। उसके लिए आपको कमांड देनी होगी टर्न ऑफ़ वाईफाई अब साथ ही साथ कुछ और जो कमांड्स इसके साथ मिलती है, वो भी ट्राई करके देख लेते हैं like turn off display open screen then अगर सेटिंग्स में जाना है तो सेटिंग्स को एक्सेस करने के लिए सिंपली आपने जो मोड की है, नीचे की साइड जो मिल रहा है उसको प्रेस करना है। एंड यहाँ पे सबसे पहले रिजोल्यूशन सिलेक्शन आ जाएगा, फिर रिकॉर्ड ऑडियो जो मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ लूप यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो एक तीन पाँच मिनट का। Then जी सेंसर की सेंसिटिविटी हमने मीडियम रखी हुई है। फटीग ड्राइविंग यानी कि यहाँ पे आप एक अलार्म या रिमाइंडर सेट कर सकते हो फटीग वाला तो ये आपको रिमाइंड कर देगा कि थोड़ी शांति। Then यहाँ पे वाईफाई मिल जाएगा आपको। इसके बाद क्लिक टोन अगर बंद करना चाहो, मैं नहीं बंद कर रहा क्योंकि पता चलता है ना मतलब टच कर रहे हैं। अब देखो अगर बंद कर दिया तो एकदम सन्नाटा छा जाएगा। ये ऑफ़ कर दिए, अब ये बिल्कुल शांत हो गया, मज़ा नहीं आ रहा। ऑन करते हैं। Then यहाँ पे स्क्रीन सेवर आप यूज़ कर सकते हो, मैं नहीं यूज़ कर रहा हूँ। दो मिनट तक का स्क्रीन सेवर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। वॉइस कंट्रोल ऑन किया हुआ है और ये रही वो सारी की सारी कमांड्स जो आप इस पे यूज़ कर पाओगे। Then यहाँ पे मिरर फ्लिप कर सकते हो, रियर कैमरा की सेटिंग है, रियर कैमरा अभी इंस्टॉल नहीं किया है। तो यहाँ पे ये दिखा रहा है please connect ACC hardwire for parking sensing. Then यहाँ पे आपको पार्किंग मोड मिल रहा है, जैसे ही आप इस पे टैप करोगे तो ये हार्डवायर किट को बोलेगा। जीपीएस की इन्फो यहाँ पे आपको सारी की सारी सैटेलाइट के स्टेटस मिल जाएँगे। डेट का स्टैंप ऑन किया हुआ है, speed unit kilometre per hour है, लैंग्वेज अंग्रेज़ी है, जिसमें फ्रीक्वेंसी आपकी 50 हर्ट्ज रहेगी। और अगर ऐप आपको नहीं मिल रही है तो आपने सिंपली ऐप पे टैप करना है और यहाँ पे आपको जो ऐप का क्यूआर है वो दिख जाएगा। रेड टाइगर ऐप है, सिंपली मिल जाती है वैसे। और ये रही प्रोडक्ट की information, F four model use कर रहे हैं, फर्मवेयर वर्जन ये चल रहा है। तो अब थोड़ा ड्राइव करके देख लेते हैं और मैं रात में भी ड्राइव करके देखूँगा कि किस तरीके की वीडियो क्वालिटी इसके साथ मिलती है। ऑल्दो मैं ऑलरेडी टेस्ट थोड़ा बहुत कर चुका हूँ। तो ये 4K at 25 FPS with HDR record करता है। हमने 4K resolution he select किया हुआ है और इसमें आपको 160 डिग्री का वाइड एंगल मिल रहा है विच is quite wide, मतलब आपको पूरा दिख जाता है, पूरा का पूरा रोड कवर यहाँ पे हो रहा है। और ऐसा लग रहा है जैसे मतलब इसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन हो, मतलब झटके ही नहीं आ रहे यार। बाकी स्मूथनेस एक नंबर है और जो इसकी रियल फुटेज है वो आप देख लो। और अगर आप इसको इसकी ऐप में मतलब पीसी पे देखोगे तो वहाँ पे पूरा का पूरा रूट ये ट्रैक करता है कि गाड़ी कहाँ पे थी, कितनी स्पीड पे थी, और मतलब जो एल्टीट्यूड लेटीट्यूड वाले डिग्री होती है वो सारी चीजें आ जाती है। बाकी जो यहाँ पे वीडियो क्वालिटी है डे टाइम में वो बहुत ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री है। आपको नंबर प्लेट्स बहुत इजीली दिख जाती है, आप थोड़ा बहुत जूम भी कर सकते हो एंड थोड़ा बहुत क्या काफी हद तक जूम कर सकते हो। अगर आप पीसी पे या किसी मोबाइल में आप फुटेज देख रहे हो, आपने नंबर ट्रेस करना है तो फास्ट मूविंग सीन्स में भी इजीली हो जाता है। एंड मैं आपको रिकमेंड करूँगा अगर आप इसको डे टाइम में चलाते हो तो 1440 यानी कि 2K eight 60 FPS पे चलाओ या 1080p eight 120 FPS पे, जिसमें आप पूरे के पूरे जो सीन्स हैं वो स्लो मोशन में भी देख सकते हो। बाकी अब यहाँ पे लो लाइट यानी कि नाइट कंडीशन में किस टाइप की वीडियो देता है वो आपको दिख रही होगी। एंड अगेन मतलब जो सोनी का स्टारविज सेंसर है F one point five aperture है, वो पूरा जलवा दिखाता है। एंड रात के टाइम में भी अगर आपकी हेडलैम्प्स की लाइट भी नंबर प्लेट पे पड़ रही है तब भी आपको नंबर पूरा विजिबल रहता है। और रेड टाइगर इसको आउल लाइक NightVision बोलता है क्योंकि यहाँ पे जो लेंस यूज किया गया है वो सिक्स लेयर वाला ग्लास लेंस है। और ये dash cam W D R यानी कि व्हाइट डायनामिक रेंज के साथ आता है, मतलब आपको रात में भी कलर्स दिखाई देंगे। और वही बात रही डिटेल्स की, तो वो भी मिस नहीं होगी। और इस चीज से आप समझ सकते हो कि जो बिल्ड क्वालिटी है प्रोडक्ट की वो बहुत तगड़ी है। अट्ठारह मंथ की अगर कोई ब्रांड वारंटी दे रहा है तो ये कितना सालों साल चलने वाला है। अब सारी तगड़ी तगड़ी चीजें तो ठीक है, मेन चीज है प्राइसिंग। तो राइट now ये रेड टाइगर की वेबसाइट पे साढ़े ग्यारह हजार रुपए में अवेलेबल है। और जिस टाइप का ये प्रोडक्ट है ना, ये वैल्यू फॉर द मनी है, क्योंकि मैं इतने सारे डैश कैम्स यूज कर चुका हूँ and this is the only dash cam जो सारी की सारी नीड्स फुलफिल करता है। एंड मुझे सबसे जो कूल लगा ना वो इसका वॉइस कंट्रोल और टच स्क्रीन वाला फीचर लगा, क्योंकि बटन से नेविगेट करना बहुत मुश्किल रहता है और ड्राइव करते हुए अगर आप dash cam को वैसे यूज करोगे मतलब बटन से, तो थोड़ा रिस्की भी हो जाता है। तो ये था overall video regarding Red Tiger F four front four K dash cam. बाकी इसका जो परचेज लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर दो, इंस्टाग्राम हैंडल फॉलो कर लो। So see you next video, till then good bye, take care, respect the tech.